Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है आधुनिक ओलंपिक खेल यानी Modern Olympic Games. इससे पहले की वीडियो में मैंने प्राचीन ओलंपिक खेल यानी एशियन ओलंपिक गेम्स के बारे में हर टॉपिक के बारे में फुल डिटेल में बात की हूँ, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि पहले इस वीडियो को देखने से पहले आप प्राचीन ओलंपिक खेल के बारे में जरूर देख लीजिए। उस वीडियो को देखने के बाद आपको प्राचीन ओलंपिक खेल के बारे में पूरी जानकारी हो जाएगी। फिर आप आधुनिक ओलंपिक खेल के बारे में देखेंगे, जानेंगे तो आपको समझने में बहुत आसानी होगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो आधुनिक ओलंपिक खेल में इसके बारे में हर एक टॉपिक के बारे में फुल डिटेल में बताया जाएगा, जिसे आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा आधुनिक ओलंपिक खेल के किसी भी टॉपिक के बारे में, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आधुनिक ओलंपिक खेल के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आधुनिक ओलंपिक खेल का पुनरुत्थान अठारह सौ छियानवे में पियरे डी कुबर्टिन के प्रयास से हुआ, बट हम जान लेते हैं प्राचीन ओलंपिक खेल कब से कब तक हुआ था। सात सौ छिहत्तर से सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक प्राचीन ओलंपिक खेल चला था। कुल दो सौ तिरानवे खेल संपन्न हुए थे और बारह सौ वर्षों तक वो प्राचीन ओलंपिक खेल सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक चला था। और तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट जो थे वो इस खेल को रुकवा दिए थे और फिर इसको स्टेडियम को भी ध्वस्त कर दिया गया, भूकंप भी आ गया और एक नदी जो थी एल्फियस नाम की वो भी, उसमें भी बाढ़ आ गया था। तो हर एक तरह से ये नष्ट हो गया था, जिससे ये खेल बहुत दिनों तक स्थगित रहा। फिर इतने दिनों तक स्थगित रहने के बाद फिर इसकी शुरुआत पियरे डी कुबर्टिन ने अठारह सौ छियानवे में शुरुआत की। तो चलिए जानते हैं, इसी के बारे में हम जानते हैं फुल डिटेल में। तो आधुनिक ओलंपिक खेल का पुनरुत्थान कैसे हुआ? तो सबसे पहले जो प्राचीन ओलंपिक खेल कहाँ पे आयोजित होता था? ओलंपिया नगर में। तो सबसे पहले ओलंपिया नगर की खुदाई हुआ। उसकी खुदाई से बहुत सारे तथ्य सामने आए, जिसके आधार पर आधुनिक ओलंपिक खेल को पुनः शुरू किया गया। तो अठारह सौ उनतीस में सबसे पहले खुदाई किसने किया? फ्रांस के पुरातत्ववेत्ताओं ने। तो ओलंपिया नगर की खुदाई, यहाँ पे क्वेश्चन भी ये भी आ सकता है कि ओलंपिया नगर की सबसे पहले खुदाई किसने किया? तो अठारह सौ उनतीस में फ्रांस के पुरातत्ववेत्ताओं ने किया। तो सबसे पहले ओलंपिया नगर की खुदाई किसने किया? फ्रांस के पुरातत्ववेत्ताओं ने किया। कब किया? तो अठारह सौ उनतीस में।
मगर इसको सही तरीके से खुदाई किसने किया, इसके बारे में सही तरीके से जाना कौन? तो जर्मनी के पुरातत्ववेत्ताओं ने कब जाना? अट्ठा चार अक्टूबर 1875 को जर्मनी के पुरातत्व विभाग द्वारा इसको सही तरीके से खोज किया गया और 4 अक्टूबर 1875 को जो जर्मनी में पुरातत्ववेत्ताओं ने इसकी सही तरीके से खुदाई की, तो इसका सबसे ज़्यादा जो श्रेय है वो दिया जाता है अर्नेस्ट कार्टियस को। अर्नेस्ट कार्टियस कौन थे? जर्मनी के पुरातत्ववेत्ता थे, जो ओलंपिया नगर की खुदाई में इनका सबसे बड़ा योगदान था, इसलिए इनको सबसे बड़ा श्रेय दिया जाता है। तो ध्यान से देखिए, तो दो क्वेश्चन यहाँ पे बन गया कि ओलंपिया नगर की खुदाई सबसे पहले कौन देश करवाया? तो फ्रांस के पुरातत्ववेत्ताओं ने शुरू किया अठारह सौ उनतीस में। और सही तरीके से किसने कराया? चार अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को जर्मनी के पुरातत्व विभाग द्वारा किया गया। और इनको सबसे ज़्यादा श्रेय किसको दिया जाता है? ओलंपिया नगर की खुदाई में क्वेश्चन पूछेगा कि ओलंपिया नगर की खुदाई में सबसे ज़्यादा श्रेय किसको दिया जाता है? तो अर्नेस्ट कार्टियस को दिया जाता है, ठीक है ना। ये कहाँ के थे? जर्मनी के थे, पुरातत्ववेत्ता थे, ठीक है। खेलों को अब नेक्स्ट जानेंगे, खेलों को पुनः शुरू करने में उस समय के यानी समकालीन विचारक कौन-कौन थे जो आधुनिक ओलंपिक खेलों को शुरू करने में अपना अमूल्य योगदान दिए। तो इसमें थे Jean Jacques Rousseau, Garfield, Waldo, Harrow आदि विद्वान इसको आगे बढ़ाने में अपना अपना योगदान दिए, जिसमें से जीन जैक्स ऐसे हैं जो अठारह सौ उनसठ और अठारह सौ सतासी को उन्होंने दो ओलंपिकों का आयोजन कराया, बट वो असफल रहा। कब कब कराया? अठारह सौ उनसठ में और अठारह सौ सतासी में दो ओलंपिकाओं का वो आयोजन कराए, बट वो असफल रहा। लेकिन ये असफल होने के बावजूद भी ये मरने से पहले आधुनिक ओलंपिक खेल को शुरू करने के लिए यूनान को एक बहुत बड़ी धनराशि देकर गए कि मैं नहीं कर सका तो आगे आधुनिक ओलंपिक खेल का पुनरुत्थान हो सके, उसके लिए वो बहुत बड़ी धनराशि देकर गए थे। नेक्स्ट है बैरन पियरे डी कूबर्टिन। दोस्तों बैरन पियरे डी कूबर्टिन का काल अठारह से उन्नीस सौ सैंतीस तक था। ये आधुनिक ओलंपिक को लाने वाले इन्हीं हैं, इन्हीं के चलते आधुनिक ओलंपिक की शुरुआत हुई। तो ये फ्रांस के भाषाविद और समाजशास्त्री थे और आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता भी यही है और इंग्लैंड के विचारों से ये प्रभावित थे। इनका स्वीकृत मत था कि हार जाने में अपमान नहीं है, लेकिन भाग न लेना सबसे बड़ा अपमान है। तो कहीं पूछ सकता है कि स्वीकृत मत उनका क्या था बैरन डी कुबर्टिन का, तो वो हार जाने में अपमान नहीं है लेकिन भाग न लेना सबसे बड़ा अपमान है, इनका मानना था। हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी IOC के बारे में।
दोस्तों IOC का गठन जो है 25 जून अठारह सौ चौरानवे में पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर बैरन पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक कांग्रेस के एक सम्मेलन के द्वारा हुआ। तो ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, IOC का हर एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो इसका जो गठन है को पूछेगा कि IOC का गठन कब हुआ, तो 25 जून अठारह सौ चौरानवे में पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर, ठीक है ना। और किसके प्रयास द्वारा? बैरन डी कुबर्टिन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक कांग्रेस के एक सम्मेलन द्वारा, ठीक है। और उस समय अमेरिका और रूस सहित बारह देशों के प्रतिनिधियों ने IOC में भाग लिया था। कितने, कौन कौन? अमेरिका और रूस सहित बारह देशों के प्रतिनिधियों ने। IOC का मुख्यालय जो है लोसाने स्विट्जरलैंड में है। ये अक्सर पूछ लिया जाता है कि IOC का मुख्यालय कहाँ है, तो लोसाने स्विट्जरलैंड में, ठीक है ना। प्रथम मंत्री जो थे ये बैरन डी कुबर्टिन ही थे IOC के, जो आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता है। और प्रथम अध्यक्ष जो है वेरी इंपॉर्टेंट है, श्री बाइक्लास थे। IOC के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? श्री बाइक्लास। दोस्तों IOC में एक अध्यक्ष होते हैं, दो उपाध्यक्ष होते हैं और सात कार्यकारी बोर्ड के सदस्य होते हैं। तो एक अध्यक्ष जो होता है वो आठ वर्ष के लिए चुना जाता है। कितने वर्ष के लिए चुना जाता है? आठ वर्ष के लिए। और इसको दोबारा भी निर्वाचित किया जा सकता है, यानी कि यदि वो आठ वर्ष तक रहा, उसके बाद उसका समय पूरा हो गया, निर्वाचन चुनाव होता है तो दोबारा भी ये बन सकता है, तो पुनर्निर्वाचित भी किया जा सकता है। तो दोस्तों एक क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है कि IOC के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए होता है, तो आठ वर्ष के लिए होता है, इसको विशेष ध्यान रखिएगा। और दो उपाध्यक्ष होते हैं, वो भी चार वर्ष के लिए होते हैं और इनको भी दोबारा निर्वाचित किया जा सकता है। और सात कार्यकारी बोर्ड के सदस्य होते हैं, ये भी चार वर्ष के लिए होते हैं, बट इसको दोबारा निर्वाचित नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों ऐसा IOC के बारे में, तो IOC के कार्य यह है कि IOC जो है ओलंपिक खेलों के लिए स्थान और तिथियों का निर्धारण करता है, यानी कि कहाँ अगला ओलंपिक खेल होगा, किस तिथि को होगा, ये सब निर्धारण यही करता है। और स्थान के अलॉटमेंट करने का जो सम्मान होता है मेजबान शहर को दिया जाता है, न कि देश को दिया जाता है। तो IOC का ये सब काम है। अगले वीडियो में IOC के बारे में फुल डिटेल में बात करूंगी, बट इसमें शॉर्ट में बताई हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, अभी बहुत सारा बात करना है आधुनिक ओलंपिक खेल के बारे में। नेक्स्ट है पुनर्जीवित आधुनिक ओलंपिक खेल अठारह सौ छियानवे। दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल का आयोजन अठारह सौ छियानवे एथेंस में हुआ पियरे डी कुबर्टिन के अथक प्रयासों के द्वारा। तो प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल का आयोजन कब हुआ? अठारह सौ छियानवे एथेंस में, ठीक है ना। दोस्तों जैसा कि आधुनिक ओलंपिक खेल शुरुआत करने में बहुत सारे विपत्तियों का सामना करना पड़ा, जो इसके आयोजक थे, प्रायोजक थे, इन पर बहुत सारा आर्थिक दबाव हो गया था। तो क्या हुआ था कि यूनानी सरकार जो था वो जो जैक्स ने शुरुआत में मरने से पहले ओलंपिक खेलों के शुरुआत के लिए लोगों को बहुत सारा धनराशि देकर गया था। उसके द्वारा दिए गए धन के अतिरिक्त ढाई लाख दिरहम दिए यूनानी सरकार ने, बट वो भी अपर्याप्त था, वो भी पर्याप्त नहीं था। तो क्या हुआ था कि जॉर्ज औरोप, जो अलेक्जेंड्रिया के एक व्यापारी थे, उन्होंने पैन एथलेटिक स्टेडियम के नवीकरण और खेलों के संचालन के लिए दस लाख दिरहम राशि दिए। तो इस तरह से आधुनिक ओलंपिक खेल का आयोजन हो पाया, प्रथम आधुनिक ओलंपिक का। तो जैसा कि प्राचीन ओलंपिक खेल और आधुनिक ओलंपिक खेल दोनों चार वर्ष के अंतराल पर होता है, लेकिन आ, क्या हुआ था कि चार वर्ष के अंतराल पर कंटिन्यू होता रहता है। तो आ, लेकिन दो विश्व युद्ध के दौरान छठे, बारहवें और तेरहवें ओलंपियाड जो क्रमशः उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ चालीस और उन्नीस सौ चौवालीस का आयोजन नहीं हो सका। दोस्तों यहाँ पे ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन ये हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में कि किस विश्व युद्ध के दौरान कौन कौन से ओलंप ओलंपियाड का आयोजन नहीं हो सका। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि दो विश्व युद्ध के दौरान छठे, बारहवीं और तेरहवीं ओलंपियाड क्रमशः उन्नीस सौ सोलह, चालीस और चौवालीस का आयोजन नहीं हो सका। दोस्तों जैसा कि प्राचीन ओलंपिक खेल की पवित्रता को बनाए रखने के लिए जहाँ ओलंपिक खेलों के दौरान युद्ध रोक दिए जाते थे, यानी जब ओलंपिक खेल होता था यदि उस टाइम पर युद्ध का माहौल हो गया या युद्ध होने वाला है तो युद्ध को वहाँ पे रोक दिया जाता था प्राचीन ओलंपिक खेल में, और ओलंपिक खेल अच्छे से संपन्न होता था। बट <clears throat> क्या है कि आधुनिक ओलंपिक खेल में उसका जस्ट उल्टा है कि आधुनिक ओलंपिक खेलों के बीच युद्ध, दो विश्व युद्ध के कारण युद्ध क्या कहते हैं, ओलंपिक खेलों को रद्द करना पड़ा, बट युद्ध हुआ। तो इसको ध्यान में रखिएगा।
हम बात करेंगे आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन और संचालन कैसे होता है, ओलंपिक चक्र अवधि क्या होती है। तो ओलंपिक खेल तो आप जान रहे हैं कि प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है। तो कैसे होता है, ओलंपिक खेल जो है ओलंपियाड के पहले वर्ष में होने चाहिए। जैसे चार वर्ष का ओलंपियाड होता है, ये ओलंपियाड जो है वो ओलंपिक खेलों के बीच चार वर्ष की जो अवधि होती है उसको ओलंपियाड कहते हैं। तो ओलंपिक खेल ओलंपियाड के पहले वर्ष में होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे चार वर्ष का है, 2020 में ओलंपिक खेल होने वाला है, सोलह में हुआ था, तो जो है बीस में होने वाला है तो बीस में ही होगा। जो बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, ये चार वर्ष का अंतराल होगा, तो 2020 में होना उसको जरूरी है। तो ओलंपिक खेल ओलंपियाड के पहले वर्ष में होने चाहिए। <clears throat> यदि किसी कारणवश खेलों का संचालन नहीं किया जा सका तो अगला ओलंपिक जो है, ओलंपिक खेल अगले ओलंपियाड के पहले वर्ष में संचालित किए जाते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि ओलंपिक खेल जो है ओलंपियाड के पहले वर्ष में ही आयोजन होना जरूरी होता है, ठीक है ना। और ओलंपिक खेलों की अवधि सोलह दिन से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो प्राचीन ओलंपिक खेल आपको पता है, पहले वीडियो अगर देखे होंगे इसका, तो प्राचीन ओलंपिक खेल पाँच दिन का होता था, बट ये आधुनिक ओलंपिक खेल सोलह दिन की अवधि में होती है। इसको विशेष ध्यान में रखिए।
तो दोस्तों इसको विशेष ध्यान में रखिएगा कि खेलों की अवधि आधुनिक ओलंपिक खेल में सोलह दिन से अधिक नहीं होना चाहिए।
नेक्स्ट है आधुनिक ओलंपिक प्रतियोगिता के लिए योग्यता व नियम। दोस्तों अठारह में जो एथेंस ओलंपिक पहला आधुनिक ओलंपिक खेल संपन्न हुआ था, वो बस एक प्रयोग था। इसका मुख्य उद्देश्य था कि खेलों के शुरुआत कैसे किया जाए, किसी तरह आधुनिक ओलंपिक खेलों का शुरुआत किया जाए। उस समय कोई ऐसा सख्त नियम भी नहीं था, तब कोई ओलंपिक गांव भी नहीं था। और 1900 में पेरिस में और 1904 में सेंट लुइस में हुए ओलंपिक खेलों में कोई खास अंतर नहीं था, तो इतना समय तक कोई खास नियम कानून नहीं थे। बट 1908 में लंदन में हुए ओलंपिक खेलों में पहला अवसर था जब नियमों को एक निश्चित परिभाषा दी गई, ठीक है ना। यहाँ क्वेश्चन ये बनता है कि ओलंपिक खेलों में नियमों की एक निश्चित नियम की परिभाषा या, या निश्चित नियम कब बने, तो 1908 में लंदन ओलंपिक में ये सब नियम कानून शुरुआत हुआ। तो दोस्तों आधुनिक ओलंपिक प्रतियोगिता के लिए नियम योग्यता और नियम क्या होना चाहिए? पहला कि वह प्रतियोगी जो है भाग लेने वाले देश में जन्मा हो। यदि हम भारत देश की तरफ से ओलंपिक में भाग ले रहे हैं तो हम भारत देश में ही जन्मे हों, ये होना चाहिए। और वह व्यक्ति अपने देश के लिए पहले ही ओलंपिक में भाग लिया हो, ठीक है ना। यदि कहने का तात्पर्य यह है कि वह व्यक्ति जिसने अपने देश के लिए पहले ही ओलंपिक में भाग लिया हो या आ, वो तो वह भविष्य में किसी दूसरे देश की ओर से भाग नहीं ले सकता। जैसे मान लीजिए आप भारत देश की तरफ से पहले से भाग ले चुके हैं ओलंपिक में, तो भविष्य में आप दूसरे देश की तरफ से भाग नहीं ले सकते, बशर्ते यदि किसी दूसरे देश ने उस देश को हस्तगत न कर लिया हो, यदि दूसरे देश ने आपके देश को किसी ने हस्तगत किया हो या किसी संधि के तहत अलग राज्य बन गया हो, तो उस उससे यदि अलग है तो आप भविष्य में किसी दूसरे देश के तरफ से भाग नहीं ले सकते, ठीक है ना। और प्रत्येक प्रतिभागी को एमेच्योर होना चाहिए। एमेच्योर क्या यहाँ मतलब है कि एक खिलाड़ी खेल को प्यार के लिए खेलता है, न कि धन के लिए, ठीक है ना। और प्रतियोगी के लिए आयु की कोई सीमा नहीं है इसमें कि किसी आयु तक ओलंपिक में भाग लें। और ओलंपिक में भाग लेने के लिए लिंग के आधार पर भी कोई पाबंदी नहीं है कि स्त्री पुरुष दोनों भाग ले सकते हैं। और हालांकि कुछ स्पर्धाओं में महिलाओं को भाग लेने की इजाज़त नहीं है, और वो भी किस लिए नहीं है कि कुछ तकनीकी कारणों की वजह से महिलाओं को एक आध खेलों में या गिने चुने खेलों में भाग लेने की मान्यता नहीं है।
अब हम बात करेंगे ओलंपिक खेलों के लिए स्थल, यानी जहाँ पे ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है उस स्थल का चुनाव कैसे होता है। तो सबसे पहले IOC के सदस्य मताधिकार से ओलंपिक खेलों के आयोजन का दावा करने वाले शहरों में से एक का चुनाव करते हैं। जो IOC होता है वो सदस्यों के मत अधिकार से, सदस्यों के मत से क्या करता है कि जितने भी शहरों का लिस्ट आया होता है उसके पास, IOC के पास, सभी लोग अपने अपने आयोजन दावा दावा करने वाले, मतलब सभी लोग, सभी देश अपने अपने शहरों का नाम भेजते हैं, उसमें से किसी एक का IOC चुनाव करता है। यानी ओलंपिक खेलों के आयोजन का दावा करने वाले शहरों में से एक का चुनाव IOC ओलंपिक खेल के लिए आयोजन करने के लिए करता है। ठीक है ना। स्थल चयन के निर्णय की जो सूचना है IOC जो है संबद्ध राष्ट्रीय ओलंपिक के माध्यम से उस शहर के मेयर को भेजी जाती है जहां ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है। कहने का तात्पर्य यहाँ है कि जो स्थल का चयन हो चुका है कि इस शहर में ओलंपिक खेल होगा, तो उसकी जो सूचना है वो IOC उस देश के, जिस देश के शहर में ओलंपिक आयोजन होना है उस देश के राष्ट्रीय ओलंपिक के माध्यम से, जैसे भारत देश को, अगर भारत देश में किसी शहर, मान लीजिए मुंबई में ही हो रहा है, तो वो IOC जो है सूचना किसको भेजेगा? भारतीय ओलंपिक ओलंपिक के माध्यम से उस शहर के, जिस शहर में आयोजन होना है उस शहर के जो मेयर होगा उसको भेजा जाता है सूचना जहां ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है। ठीक है ना। और ओलंपिक खेलों का आयोजन एवं संचालन का दायित्व तो जो होता है संबंधित देश की राष्ट्रीय ओलंपिक समिति करती है। जैसे भारत देश में यदि आ, किसी शहर में ओलंपिक खेल आयोजन हो रहा है तो उसकी आयोजन और संचालन कौन करेगा? भारतीय ओलंपिक संघ। यानी यहाँ पे जिस देश के शहर में ओलंपिक खेल हो रहा है वहाँ के राष्ट्रीय ओलंपिक संघ पर दायित्व होता है आयोजन और संचालन का। और एक उच्च अधिकारी प्राप्त कमेटी गठित की जाती है। तो उस वो कमेटी क्या करती है, जो उच्च उच्च अधिकारी होती है उसमें तो वो ओलंपिक खेलों के आयोजन से संबंधित सभी मामलों को देखती है। तो एक उच्च अधिकार प्राप्त कमेटी गठित की जाती है। वो कमेटी क्या करती है, ओलंपिक खेलों के आयोजन से जो भी संबंधित मामला होता है उस सबको देखती है। नेक्स्ट है स्पर्धाएं। जो ओलंपिक स्पर्धाएं होती हैं, जो इस पर उन सबको, स्पर्धाओं को कौन तय करता है? तो IOC की सलाह से आयोजन समिति तय करती है। तो कौन तय करता है? आयोजन समिति करती है। किसकी सलाह से? IOC यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की सलाह से आयोजन समिति ओलंपिक स्पर्धाओं को तय करती है कि कौन कौन सी स्पर्धाएं होंगी और उनके क्या-क्या स्थिति होगी, ये सब का तय IOC की सलाह से आयोजन समिति करती है। और यह स्वीकृति जो है कि कौन कौन सी स्पर्धाएं होंगी, क्या होगा, कैसे होगा, ये सब का निर्णय ओलंपिक खेलों के दो वर्ष पूर्व ही ली जानी आवश्यक होता है। जैसे 2016 में होना है तो 2014 तक ये सब तय हो जाता है कि कौन कौन सी स्पर्धाएं होंगी और क्या होगा। तो एक बार स्वीकृत कार्यक्रम को बदला नहीं जा सकता। एक बार वो कार्यक्रम स्वीकृत कर दिया गया दो वर्ष पूर्व, या जैसे 2016 में ओलंपिक होना है तो उससे दो वर्ष पूर्व यानी 2014 तक ये सब तय हो जाता है कि कौन कौन सी स्पर्धाएं होंगी। तो ये जो एक बार तय हो जाता है वो बदला नहीं जा सकता। तो यहाँ क्वेश्चन पूछेगा कि IOC की ओलंपिक की जो स्पर्धाएं होती है उनको कौन तय करता है, तो IOC की सलाह से आयोजन समिति तय करती है। और यह स्वीकृति स्पर्धाओं की कितने वर्ष पूर्व ली जानी आवश्यक है, तो दो वर्ष पूर्व ली जानी आवश्यक है। तो ध्यान से वीडियो को लास्ट तक देखिए, बीच में अगर स्पीक स्किप करेंगे तो आपको पूरी जानकारी नहीं होगी, अधूरा ज्ञान हो जाएगा। तो सेकेंड है ओलंपिक के लिए मान्यता प्राप्त खेलें। ओलंपिक में कौन कौन से खेले हैं? एथलेटिक्स है, जिम्नास्टिक है, मुक्केबाजी, तलवारबाजी, शूटिंग, कुश्ती, डोंगी चालन, नौकायन, पाल नौकायन, तैराकी, घुड़सवारी, साइकिलिंग, भारोत्तोलन, पेंटाथलॉन और ललित कलाएं आदि आदि हैं। लेकिन फिर व्यापक लोकप्रियता के कारण जो football, hockey, basketball, handball, volleyball और वाटर पोलो को भी शामिल किया गया। इस प्रतियोगिता में उन खेलों को शामिल किया जाता है जो विश्व के 25 देशों में खेले जाते हैं, यानी कम से कम 25 देशों में वो खेले जाते होंगे, उससे कम नहीं, तो उन खेलों को शामिल किया जाता है ओलंपिक में, ठीक है ना। और अठारह सौ छियानवे में नौ खेलों को, वर्तमान में 28 खेलों को शामिल हो गई है, ठीक है ना। ललित कला प्रतियोगिता तो दोस्तों ये ललित कला प्रतियोगिता वेरी इंपॉर्टेंट है और इसको विशेष रूप से ध्यान में रख लीजिए, लिख लीजिए। पहली बार ओलंपिक में शामिल ललित कला प्रतियोगिता यानी कला प्रतियोगिता दो तरीके से पूछ सकता है कि ओलंपिक में कला प्रतियोगिता को कब शामिल किया गया या ललित कला प्रतियोगिता को कब शामिल किया गया, तो 1912 में शामिल किया गया स्टॉकहोम में बैरन डी कुबर्टिन के सुझाव पर, ठीक है ना। और नेक्स्ट है पेंटिंग और ड्राइंग को पुरस्कार की श्रेणी से कब बाहर किया गया, तो उन्नीस सौ उनचास में बाहर किया गया। ये दोनों क्वेश्चन एकदम नेसेसरी हैं कि आते हैं और इन दोनों को जरूर नोट डाउन कर लीजिए। तो पहली बार कला प्रतियोगिता को कब शामिल किया गया ओलंपिक में? 1912 में स्टॉकहोम ओलंपिक में बैरन डी कुबर्टिन के सुझाव पर। अब पेंटिंग और ड्राइंग को पुरस्कार की श्रेणी से कब बाहर किया गया, तो उन्नीस सौ उनचास में, ध्यान रखिएगा। प्रविष्टियां ओलंपिक खेलों के लिए सभी प्रविष्टियां किसको भेजी जाती हैं? आयोजन समिति को, IOC के माध्यम से। जो भी प्रविष्टि जितना भी होता है ओलंपिक से संबंधित प्रावधान, उन सबको आयोजन समिति को भेजा जाता है। किसको भेजा जाता है? आयोजन समिति को भेजा जाता है IOC के माध्यम से, तभी तो स्पर्धाओं को तय करती है, ठीक है ना।
अब मैं बात कर रही हूँ आधुनिक ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह के बारे में। दोस्तों, आधुनिक ओलंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह बड़ा ही बड़ा ही रोचक है। आप ध्यान से बस देखते जाइए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा जानकर। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपको आधुनिक ओलंपिक खेल के बारे में कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो छूट जाए, आपको कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो ये वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं होगी जब तक आपको याद ना हो जाए, अच्छे से समझ में ना जाए। दो तीन बार वीडियो को देखें, उसके बाद कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, आधुनिक ओलंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह की जो अध्यक्षता होता है, यानी उद्घाटन समारोह की घोषणा कौन करता है और अध्यक्षता तो राष्ट्रपति करता है, ठीक ना, उस देश का राष्ट्रपति करता है या राजा करता है। तो कैसे होता है उद्घाटन की पूरी प्रक्रिया, तो जानते हैं। पहला है मेजबान देश की ओलंपिक दीर्घा। मेजबान देश किसे कहते हैं, आपके मन में एक सवाल होगा। तो मेजबान देश उसको कहते हैं जहाँ पे ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ है जिस देश में, उसको मेजबान देश कहते हैं। तो मेजबान देश की ओलंपिक दीर्घा में पिछले ओलंपिक के जो प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर आए हुए देश होते हैं, वहाँ के राष्ट्रीय अध्यक्षों का क्या होता है, वहाँ पे आगमन होता है सबसे पहले ओलंपिक दीर्घा में। उसके बाद IOC का जो अध्यक्ष होता है वो तीनों देशों के राष्ट्रीय अध्यक्षों को तथा अन्य अतिथियों का क्या करता है, वो स्वागत करता है। तो उन सबका स्वागत करता है। फिर उसके बाद खेलों के अध्यक्ष, खेलों के अध्यक्ष कौन होता है वहाँ पे उद्घाटन समारोह में, राष्ट्रपति होता है या राजा होता है, ठीक ना। तो खेलों के अध्यक्ष यानी राष्ट्रपति के पहुंचने पर वहाँ पे ये सब सब लोगों का परिचय होता है। जैसे IOC के सदस्यों और राष्ट्रीय आयोजन समिति के सदस्यों का उनसे परिचय कराया जाता है राष्ट्रपति से यानी अध्यक्ष से। उसके बाद सबको अतिथि मंच पर ले जाया जाता है। उसके बाद मेजबान देश का राष्ट्रीय गीत प्रस्तुत किया जाता है। राष्ट्रीय गीत प्रस्तुत करने के बाद मार्च पास्ट होता है।
दोस्तों, आधुनिक ओलंपिक ओलंपिक समारोह में जो मार्च पास्ट होता है, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है और अक्सर पूछा जाता है और आपको याद जरूर रखना चाहिए इसको कि मार्च पास्ट के समय, उद्घाटन समारोह के मार्च पास्ट के समय कौन-कौन देश आगे और पीछे रहता है, कौन बीच में रहता है। तो सबसे आगे मार्च पास्ट के समय यूनान की टीम रहती है। कौन रहता है सबसे आगे? यूनान की टीम। इसको जरूर याद कर लीजिए, ठीक ना। तो सबसे आगे यूनान की टीम और सबसे पीछे मेजबान देश की टीम होता है।
और बीच में जो देश होते हैं, जो बाकी देश होते हैं, उन सबको रखा जाता है। कैसे रखा जाता है? वर्ण क्रमानुसार, अल्फ़ाबेट के अनुसार रखा जाता है। तो क्या समझे, सबसे आगे यूनान की टीम, सबसे पीछे मेजबान देश की टीम और बीच में बाकी देश को वर्ण क्रमानुसार रखा जाता है। तो इसको जरूर याद कर लीजिए। फिर नेक्स्ट है मार्च पास्ट की सलामी राष्ट्रपति या राजा देता है। इस मार्च पास्ट की सलामी कौन देता है? राष्ट्रपति देता है या राजा देता है, ठीक ना। अब फिर प्रतिभागी स्टेडियम का राउंड लेते हैं। मार्च पास्ट करने के बाद क्या करते हैं, जो प्रतिभागी होते हैं, जो स्टेडियम होता है उसका सब राउंड लेते हैं, यानी एक चारों तरफ घूमते हैं और फिर केंद्र में मंच के सामने अपने देश का झंडा वह बैनर लगाकर खड़े हो जाते हैं। प्रतिभागी स्टेडियम का राउंड लेने के बाद क्या करते हैं, केंद्र में मंच के सामने अपने देश का झंडा वो बैनर, यानी उस पर झंडा पर बैनर लगा होता है, उस पर अपने अपने देश का नाम लिखा होता है, तो वो सबको लेकर केंद्र में खड़े हो जाते हैं।
फिर आयोजन समिति का अध्यक्ष जो होता है वो राष्ट्रपति से खेलों के उद्घाटन का अनुरोध करता है। तब राष्ट्रपति खेलों की उद्घाटन की क्या करता है, घोषणा करता है। और घोषणा में क्या करता है कि मैं आधुनिक युग के ओलंपिक खेलों, फिर मेजबान शहर का नाम लेता है, के उद्घाटन की घोषणा करता हूँ। फिर क्या होता है, नगाड़े बजाए जाते हैं और ओलंपिक की धुन के साथ ओलंपिक ध्वज फहराया जाता है, ठीक ना। नगाड़े बजाए जाते हैं और ओलंपिक की धुन के साथ ओलंपिक ध्वज फहराया जाता है, ठीक है ना, न कि किसी देश का। फिर तीन तोपों की सलामी के साथ शांति के प्रतीक कबूतर छोड़े जाते हैं। फिर एक धावक जो है ओलंपिक मशाल लिए हुए स्टेडियम में प्रवेश करता है और पूरे ट्रैक में दौड़ता है और एक चक्र पूरा होने पर बने हुए स्थान पर ओलंपिक ज्वाला को प्रज्वलित करता है। फिर यह ज्वाला ओलंपिक खेलों की पूरी अवधि के लिए बिना किसी व्यवधान के जलती रहती है। कहने का तात्पर्य है कि जो ओलंपिक ज्वाला होती है पूरे खेल के दौरान बिना किसी व्यवधान के निरंतर जलती रहती है। फिर जैसे ही ओलंपिक ज्योति को प्रज्वलित किया जाता है, तुरंत ध्वज उठाए प्रतिभागी जो है आगे बढ़ते हैं प्रज्वलित करते ही, और अर्धवृत्ताकार रूप में मंच के चारों ओर सामने खड़े हो जाते हैं। फिर ओलंपिक शपथ होता है। फिर शपथ कौन लेता है, मेजबान देश का खिलाड़ी या, या प्रायः कप्तान जो होता है वो ओलंपिक शपथ लेता है, ठीक है ना। और और वह और उसके देश के ध्वजवाहक जो होते हैं मंच तक जाते हैं और वह यानी कप्तान ध्वज का एक सिरा पकड़ता है और सभी प्रतिभागियों की ओर से शपथ लेता था, ठीक है ना। उसके बाद खेल शुरू हो जाते थे। देखिए यहाँ पे एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि डोपिंग के विरुद्ध शपथ।
पहले तो ऐसा ही शपथ लिया जाता था, फिर उसके बाद आ, क्या हुआ कि खेल में डोपिंग यानी उत्तेजक पदार्थों का प्रयोग करके खेलों में भाग लेने लगे और बहुत सारा गलत इस्तेमाल होने लगा। तो उत्तेजक पदार्थों का प्रयोग करके खेल में भाग लेना, जीत हासिल करना, ये सब डोपिंग के अंतर्गत आता है। तो डोपिंग के विरुद्ध शपथ सबसे पहले 2000 के सिडनी ओलंपिक में लिया गया था। तो IOC अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी ने 1999 में सुधार स्वरूप एक नई धारा जोड़ी। उस धारा जोड़ने के बाद 2000 के सिडनी ओलंपिक हुआ, जिसमें पहली बार डोपिंग के विरुद्ध शपथ लिया गया कि रेचल हॉके रेचल हॉके जो ऑस्ट्रेलिया की महिला हॉकी दल की कप्तान थी, उन्हीं के द्वारा पहली बार 2000 के सिडनी ओलंपिक में डोपिंग के विरुद्ध शपथ लिया गया। तो ये जो टॉपिक है वेरी इंपॉर्टेंट है, जो डोपिंग के विरुद्ध शपथ है। अक्सर हमेशा पूछा जाता है कि डोपिंग के विरुद्ध सबसे पहले शपथ कब लिया गया था, तो 2000 के सिडनी ओलंपिक में रेचल हॉके के द्वारा, जो ऑस्ट्रेलिया के हॉकी दल की कप्तान थी। तो यहाँ पे शपथ लिया गया था कि रेचल हॉके ने लिया था सबसे पहले शपथ सिडनी ओलंपिक 2000 में कि सभी खिलाड़ियों की ओर से मैं वचन देता हूँ कि हम इन ओलंपिक खेलों में उन नियमों का आदर करते हुए और उन पर पाबंद रखते हुए जो कि इसकी निगरानी करते हैं। तो पहले यहाँ पे डोपिंग और ड्रग्स का प्रयोग नहीं होता था शब्द, तो यहाँ पे डोपिंग ड्रग्स का प्रयोग हुआ कि बिना डोपिंग और ड्रग्स के प्रयोग के खिलाड़ियों की सच्ची भावना से खेलों के गौरव और हमारी टीमों के सम्मान के लिए शामिल होंगे। तो इस शपथ के बाद खेल जो है शुरू हो जाता है, ठीक है। शपथ के बाद मेजबान देश का राष्ट्रगान गाया जाता है और फिर खिलाड़ी और अधिकारी मार्च पास्ट करते हुए स्टेडियम से बाहर जाते हैं और फिर खेल शुरू हो जाता है।
फिर खेल होता है, स्पर्धा संपन्न होता है। फिर स्पर्धा संपन्न होने के तुरंत बाद पुरस्कार दिया जाता है और परिणाम घोषित किए जाते हैं। तब पहले तीन स्थान पर स्थान प्राप्त करने वाले विजेताओं को विजय मंच पर बुलाया जाता है, ठीक है ना। विजय पर मंच पर बुलाने के बाद प्रथम खिलाड़ी को जो प्रथम स्थान आता है उसको बीच में खड़ा किया जाता है और जो दूसरा स्थान प्राप्त करता है उसको दाएं तरफ खड़ा किया जाता है और तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले खिलाड़ी को बाएं तरफ खड़े किया जाता है, ठीक है ना। उसके बाद विजेता की देश का ध्वज वहाँ की राष्ट्रगान की धुन के साथ फहराया जाता है। लास्ट में किसका ध्वज के समय फहराया जाता है? विजेता की देश का ध्वज वहाँ की राष्ट्रगान की धुन के साथ फहराया जाता है। फिर पदक दिए जाते हैं, ठीक है ना, पदक दिए जाते हैं। विजेता की देश का ध्वज वहाँ के राष्ट्रगान धुन के साथ फहराने के बाद पदक दिए जाते हैं। ओलंपिक पदक जो है IOC के अध्यक्ष या उसके द्वारा नामित किए गए प्रतिनिधि के द्वारा दिया जाता है। तो तीन पदक दिए जाते हैं, स्वर्ण, रजत और कांस्य। प्रथम स्थान आए हुए के स्वर्ण और द्वितीय स्थान को रजत और तृतीय स्थान को कांस्य पदक दिया जाता है। पांचवें, चौथे, पांचवें और छठवें स्थान वाले को केवल प्रमाण पत्र दिया जाता है।
फिर पुरस्कार वितरण के बाद ओलंपिक खेलों का समापन समारोह होता है। तो दोस्तों, खेलों का समापन समारोह जो होता है बड़ा ही साधारण लेकिन बड़ा ही प्रभावी होता है, ठीक है ना। मुकाबले काफ़ी छोटे पैमाने पर होता होता है उद्घाटन समारोह का। और समारोह में ध्वज एवं बैनर वाहक एवं सारे खिलाड़ी नस्ल, जाति या रंग, राष्ट्रीयता को भूलकर एक दूसरे से घुल मिल जाते हैं और वे स्टेडियम में मार्च करते हुए मैदान के बीच क्या होते हैं, एकत्र हो जाते हैं। इसके बाद तीन ध्वज फहराए जाते हैं। तो समापन समारोह पे तीन ध्वज कौन कौन से फहराए जाते हैं, कहाँ कहाँ के, तो इसको ध्यान में रखिएगा विशेष रूप से। तो सबसे पहले जो है यूनान की ध्वज के साथ वहाँ के राष्ट्रगान की धुन के साथ फहराया जाता है। तो सबसे पहले कहाँ की, सबसे पहले यूनान के ध्वज को फहराया जाता है वहाँ की राष्ट्रगान के ध्वज के साथ। दूसरे नंबर पर मेजबान देश की ध्वज को वहाँ के राष्ट्रगान की धुन के साथ। उसके बाद तीसरे नंबर पर अगले देश का ध्वज जहाँ पर अगला ओलंपिक होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे तीन ध्वज समापन समारोह में फहराए जाते हैं। सबसे पहले यूनान की ध्वज को वहाँ के राष्ट्रगान की धुन के साथ, दूसरे नंबर पर मेजबान देश की ध्वज को वहाँ के राष्ट्रगान की धुन के साथ, तीसरे नंबर पर अगले देश का ध्वज वहाँ के राष्ट्रगान के धुन के साथ <clears throat> फहराया जाता है जहाँ पर अगला ओलंपिक होगा। तो ये था ओलंपिक की समापन की घोषणा जो है IOC का अध्यक्ष करता है, ठीक है ना। ओलंपिक के समापन की घोषणा कौन करता है? IOC का अध्यक्ष करता है, जबकि उद्घाटन की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति या राजा करता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। ओलंपिक ध्वज को नीचे उतारा जाता है उसके बाद जब IOC का अध्यक्ष जो होता है वो समापन की घोषणा करता है, उसके बाद ओलंपिक ध्वज को नीचे उतारा जाता है। उसके बाद नीचे उतारने के बाद जिसे IOC का अध्यक्ष जो होता है नगर के गवर्नर या मेयर को सौंप दे, सौंप देता है। यानी जहाँ पे ओलंपिक आयोजन हुआ है समारोह, वहाँ के मेयर को उस ध्वज को सौंप दिया जाता है कि वह अगले ओलंपिक तक, जब तक अगला ओलंपिक ना आयोजन हो तब तक वह उसको सुरक्षित रखे, ठीक है ना।
तो दोस्तों ये था आधुनिक ओलंपिक खेल के बारे में पूरी जानकारी। जैसे मैं आशा करती हूँ कि आपको अब कहीं भी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। इस वीडियो को एक बार में समझ में नहीं आएगा तो दो बार तीन बार जब तक समझ में नहीं आता तब तक देख लेंगे, तो आपको मुझे आशा है कि कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। और आधुनिक ओलंपिक खेल के बारे में कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछेगा तो आप कहीं कंफ्यूजन नहीं रहेंगे। तो दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में मैं ओलंपिक के बारे में कुछ और तथ्य, रोचक तथ्य लाऊंगी, जैसे ओलंपिक ध्वज हो गया, ओलंपिक आदर्श वाक्य हो गया, ओलंपिक मशाल हो गया, और इन सब के बारे में पूरी डिटेल में बात करूंगी।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए जिससे उन सबको भी ये जानकारी आपके माध्यम से पहुंच सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।